हेलो स्टूडेंट, आज हम करते हैं exercise 5.3 के नेक्स्ट क्वेश्चन। सेकंड है show that two plus three iota into one minus iota equal to two minus three iota into one plus iota. के दोनों हमें शो that करने के ये दोनों इक्वल है और इसका ट्रांसपोज है। तो सोल्यूशन करते हैं, लेफ्ट हैंड पहले लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं और फिर राइट हैंड साइड। अगर दोनों इक्वल आता है फिर तो ये हमारा प्रूव वेरीफाई हो जाएगा, अगर इक्वल नहीं है तो फिर ये वेरीफाई नहीं है। तो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं, two plus three iota into one minus iota का कंजुगेट। तो कंजुगेट से पहले क्या है, इसकी मल्टीप्लाई करते हैं, two minus two iota plus three iota minus three iota square. Two के साथ इसकी multiply two minus two iota, three के साथ की three iota minus three iota square. अब कंजुगेट मीन बार, अब थ्री आइटा जो स्केयर है इसकी वैल्यू कितनी होगी, minus one, minus one minus one क्या होता है, प्लस का हो गया, माइनस माइनस थ्री, और जो माइनस का टू आइटा और थ्री आइटा इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे माइनस टू आइटा प्लस का आइटा, और ये टू ऐसे कैसे है, तो टू और थ्री कितना हो गया फाइव प्लस आइटा का बार। जब बार हटाओगे तो क्या होता है, मेन ये कंजुगेट है तो फाइव सिंबल चेंज होता है आइटा का, इमेजिनरी पार्ट का, तो फाइव माइनस आइटा। ऐसे right hand side two minus three iota into one plus iota, two के साथ मल्टीप्लाई करोगे पहले टू प्लस टू आइटा हो गया, फिर माइनस थ्री आइटा के साथ करोगे माइनस थ्री आइटा और इसके साथ minus three iota square. Two ऐसे कैसे two iota minus three iota, इसमें से सब्ट्रैक्ट करो माइनस का आइटा हो गया और आइटा स्केयर माइनस का वन हो गया प्लस का थ्री, तो टू और थ्री कितना हो गया फाइव और माइनस के आइटा। लेफ्ट हैंड साइड भी आपकी फाइव माइनस आइटा और राइट हैंड साइड भी आपकी फाइव माइनस आइटा, तो हेंस तो ये दोनों इक्वल हो गया। तो two plus three iota one minus iota का conjugate is equal to two minus three iota one plus iota, तो दोनों इक्वल हैं। आगे थर्ड है एफ एक्स प्लस आइटा का whole square by two x minus iota is equal to a plus iota b. Prove that a square plus b square x square plus one का whole square by four x square plus one. तो हमें ये प्रूफ करना है। तो here a plus iota b is equal to x plus iota का whole square by two x minus iota. ये हमने फर्स्ट इक्वेशन लेट की है। तो taking conjugate of both side, हम दोनों साइड कंजुगेट लेते हैं। तो ए प्लस आइटा बी का conjugate into x plus iota का whole square by two x minus iota का कंजुगेट। तो इसका कंजुगेट बनाओगे तो ए माइनस आइटा बी हो गया। इसका कंजुगेट करने से पहले हम क्या करेंगे, तो या तो आप इसका ये जो ये कंजुगेट है ब्रैकेट खोलोगे तो इसका कंजुगेट और इसका कंजुगेट दोनों, तो एक्स, तो इसका कंजुगेट क्या हो गया, एक्स प्लस आइटा का स्क्वायर और two x minus iota, conjugate हम बाद में करेंगे इसका क्योंकि स्क्वायर खोलेंगे तो एक्स प्लस आइटा का होल स्क्वायर, तो इसका कंजुगेट कर दिया क्योंकि ये कंजुगेट इसका भी है और इसका भी है, ब्रैकेट खोलोगे तो, तो इसका हो गया आपका minus plus two x plus iota. अब एक्स माइनस आइटा को इसको ऐसे कैसे रखोगे स्क्वायर, इस क्योंकि स्क्वायर ऐसे कैसे कंजुगेट कर दिया इसका, और ये टू एक्स प्लस आइटा, ये आपकी सेकंड इक्वेशन। फर्स्ट आपकी आई थी a plus iota b x plus iota by two x minus iota का होल स्क्वायर, जो एक्स माइनस आइटा का होल स्क्वायर। अब multiply first and second, first और सेकंड मल्टीप्लाई करनी है, लेफ्ट हैंड साइड के लेफ्ट हैंड साइड के साथ करो और राइट हैंड साइड के राइट हैंड साइड के साथ करोगे। तो a plus iota b into a minus iota b, तो एक्स प्लस आइटा का whole square by two x minus iota multiply x minus iota का square by two x plus iota. जब इसकी मल्टीप्लाई करोगे आपका फॉर्मूला बनता है a plus b a minus b, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर माइनस आइटा का स्क्वायर और बीटा का बी का स्क्वायर। इसका देखो ये होल स्क्वायर लिख देते हैं एक्स प्लस आइटा और एक्स माइनस आइटा, और इसका होल स्क्वायर है, और ये two x minus iota two x plus iota, formula बनता है a square minus b square. तो टू एक्स का स्क्वायर माइनस आइटा का स्क्वायर, तो आइटा की वैल्यू माइनस वन होता है, तो a square plus b square हो गया, और इसकी मल्टीप्लाई करोगे x square minus iota square का स्क्वायर बाय इसका four x square plus one हो गया, और आइटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस, तो a square plus b square, तो x square plus one by four x, x square plus one का whole square by four x square plus one, ये हमें प्रूव करना था। आगे है थर्ड का second part, show that a plus iota b का conjugate c plus iota d का conjugate is equal to a minus iota b c minus iota d.
अब हम दोनों साइड लेके चलते हैं, लेफ्ट हैंड साइड भी और राइट हैंड साइड भी, दोनों को इक्वल दिखाते हैं तो ये सो दैट हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं, A plus iota B into C plus iota D का कंजुगेट। तो पहले मल्टीप्लाई करते हैं, ए की इसके साथ करोगे ए सी, इसके साथ करोगे आइटा ए डी, इसके साथ करोगे आइटा बी सी और इसके साथ करोगे plus iota square B D. अब जो आइटा स्क्वायर बी डी है इसकी वैल्यू क्या होती है, माइनस का वन, तो A C minus B D हो गया और ये कौन आपका रियल पार्ट है, इसके लिए हमने इसको अलग रखा A C minus B D plus इसमें iota common A D plus B C. अब ये कंजुगेट है, इसका कंजुगेट करोगे तो A C minus B D conjugate क्या होता है, आइटा का नेगेटिव, तो minus iota A D plus B C. अब ये लेफ्ट हैंड साइड हमने सोल्व किया, अब राइट हैंड साइड करते हैं तो A minus iota B C minus iota D, तो इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे ए सी और minus iota A D, minus iota B किसके साथ करोगे माइनस आइटा बी सी और इसके साथ करोगे plus iota square B D. तो A C minus iota square की वैल्यू क्या होती है, माइनस का वन, तो माइनस का बी डी हो गया, प्लस इसमें से आइटा कॉमन अंदर A D plus sorry minus है A D plus B C. तो यहाँ माइनस देखो A C minus B D है, ये भी A C minus B D है, minus iota minus iota A D plus B C A D plus B C. तो लेफ्ट हैंड साइड और right side right hand side दोनों इक्वल हैं, ये हमें प्रूव करना था। Hence A plus iota B into C plus iota D का conjugate is equal to A minus iota B into C minus iota D. तो आपने फेयर कॉपी में दो क्वेश्चन करने हैं। थैंक्स।